Hello friends, welcome back to my channel. Friends, अगर आपके दांत भी बहुत ज़्यादा पीले रहते हैं और काफ़ी ज़्यादा टूथपेस्ट और ब्रश करने के बाद भी आपके दांतों से पीलापन नहीं जाता, साथ ही साथ अगर आपके danto me kide लगे हुए हैं या फिर आपके दांत तंबाकू, गुटखा, सिगरेट के सेवन की वजह से काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गए हैं, तो आप एक बार इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि ये रेमेडी हंड्रेड परसेंट यूज़फुल है, घर पर बनानी है और आपको इसे ब्रश करना है, आपको एक ही बार में फ़र्क नज़र आ जाएगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक सब्सक्राइब हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है नेक्स्ट स्टेप पर जाने के लिए। अभी आप मेरे हाथ में देख रहे हैं कोलगेट। आप सभी जानते हैं लगभग सभी लोग कोलगेट या किसी प्रकार का पेस्ट करते हैं। आपके घर में जो भी अवेलेबल हो आप जो भी करते हो। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच के करीब कोलगेट लिया है। अब आप कहोगे कोलगेट तो हम सभी करते हैं, लेकिन कोलगेट में दो से तीन चीज़ें ऐसी मिलाइए जिससे आपके दांत का कीड़ा जो है बिल्कुल चलकर बिल्कुल फटाफट बाहर आ जाए, आपके दांतों का कालापन बिल्कुल मिट जाए। जैसे कि आप मेरे हाथ में दूसरा इंग्रेडिएंट देख रहे हैं दोस्तों, वो है सेंधा नमक। सेंधा नमक जो कि हम घर में खाने में यूज़ करते हैं, यानी कि फरिहाली में यूज़ करते हैं, उपवास के वक्त, व्रत के समय हम इस नमक का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर आधा चम्मच के करीब आप सेंधा नमक ले लीजिए। सेंधा नमक में कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है, ये जो आपके दांत में अगर कीड़े लग जाते हैं, दांत बहुत दुखते हैं, तो वो फट से जब सेंधा नम-, नमक का स्वाद दांतों के अंदर जाता है, दांत के अंदर जाता है, तो कीड़ा बाहर निकल कर आ जाता है। और साथ ही साथ नमक में कुछ ऐसी क्वालिटी होती है जिससे हम हमारे दांतों को चमकाने में मदद कर सकते हैं। हमने यहाँ पर पेस्ट तो लिया है, लेकिन उसमें सेंधा नमक भी मिलाया, जो कि हमारे दांतों को मोती की तरह चमकाने में बहुत ही ज़्यादा मददगार साबित होगा। इसीलिए हमने यहाँ पर सेंधा नमक का उपयोग भी किया है। दोस्तों, आप सेंधा नमक और कोलगेट दो का पेस्ट अगर बनाकर किसी ज्वेलरी को साफ़ करेंगे तो इतने अच्छे से साफ़ होगी कि आपको यकीन नहीं होगा। पुरानी ज्वेलरी या पुरानी पायल आप साफ़ करेंगे तो बहुत अच्छे से साफ़ हो जाएगी। इसी तरीके से आपके दांत भी साफ़ होंगे। अब थर्ड इंग्रेडिएंट हैगा हमारा, वो है टर्मरिक यानी कि हल्दी। दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे पीले दांत है और हम लोग हल्दी यूज़ कर रहे, ऐसा बिल्कुल नहीं है, हल्दी से दांत पीले नहीं होते। ये एंटीसेप्टिक होती है, जो आपके दांतों में घाव वगैरह रहता है, कीड़ा वगैरह रहता है, उसको भरने में मदद करती है। अगर किसी किसी के दांतों के अंदर गड्ढा हो जाता है, उसे भरने में मदद करती है, इसलिए मैंने यहाँ पर हल्दी भी यूज़ की है दोस्तों। तो ये जो तीनों का कॉम्बिनेशन है आपके दांतों को बिल्कुल ऐसा मोती की तरह चमका देगा, इतना शाइन लाएगा आपके दांतों में। आप लगातार एक हफ्ता अगर इस रेमेडी का यूज़ करते हैं तो यकीन मानिए दोस्तों, अगर अगर तंबाकू की वजह से, सिगरेट की वजह से आपके दांत पूरी तरीके से सड़ गए हैं, वो भी चमकने लगेंगे। लेकिन कंडीशन ये है कि आपको एक बार ये ट्राई ज़रूर करना है, क्योंकि विदाउट या बिना ट्राई किए आपको यकीन नहीं होगा कि ये रिज़ल्ट कैसे देता है। तो आप देखिए, आपको बिल्कुल जैसे ब्रश करते हैं वैसे ही ब्रश करना है। मैंने जो हम डेली का ब्रश करते हैं उस ब्रश के अंदर ये पेस्ट को बनाकर ऐसे डाल लेना है और लगातार अपने दांतों को करीबन पाँच से सात मिनट तक ब्रश अच्छे से करना है आपको, डांट के अंदर तक इसे जाने देना है इस पेस्ट को, जिससे जो कीड़ा होगा वो भी निकल आएगा, दांतों में सड़न होगी वो भी बिल्कुल दूर हो जाएगी और दांत मोती की तरह चमकने लगेंगे। इसके अलावा आपको एक और फ़ायदा बता दूं दोस्तों, अगर आपकी पायल हो या कुछ पुरानी ज्वेलरी हो आप साफ़ करना चाहते हो तो इन तीनों की मदद से आप साफ़ कर सकते हैं। जिस जिस तरीके से ब्रश अपने हाथों पर अप्लाई कर रही हूँ उस तरीके से आप अपनी ज्वेलरी पर अप्लाई कीजिएगा दोस्तों, और आप देखेंगे कि पहली ही बार में आपकी ज्वेलरी बहुत अच्छे से साफ़ हो जाएगी। दोस्तों अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.